आरी किसी करम से खुश नहीं कर पाओगे चाये तो मुल्टे लटक जाओ गुरू सिरफ एक बात पे खुश होता है जब वो तुमारी जीवन अपने एकॉर्डिंग देखता है उसके अलावा वो आजीवन ना खुश है तुम इस बात को लिखके रख लो गुरू की प्रसंता इस बात में नहीं है कि वो तुमें पुचकारे गुरू की प्रसंता इस बात में नहीं है कि वो बैठके तुमारी वावाई करे गुरू बैठ है तुमारी काट छाट करने के लिए तुमारी जीवन बनाने के लिए और तुम्हें अपनी मत पर चलाने के लिए गुरुका काम है जाँ जाँ तुम भूल करोगे वो तुम्हें वहाँआ पकड़ेगा और जब तुम्हारा एंकार भूल नहीं सुन सकता है तो वो अंदर से उुचा नीचा होने लगता है ऐसे क्यूं कहा ऐसे क्यूं कहा क्योंकि तुम लोग आते हो ये सोचके कि हम बहुत सेवा कारे कर रहे हैं हमें बहुत प्रशंसा मिलेगी और प्रशंसा के बदले मिलता है जूता तुमन आ जाता है हलचल में लेकिन सच तो ये है कि गुरू की मार में है समार और जिस प्यार की तुम उमीद रखते हो उसमें है बिगाड वो मिलेगा ने यहां पर तुम समार के लिए बैठे हैं ना हमको तुमारा निश्काम कारे चाहिए ना हमको ये चाहिए तुम हमारी एड़टिस्मेंट करो हमें सिर्फ एक बात चाहिए कि जैसा हम चाहते हैं तुम वैसे हो जो वैसा नहीं है हम उससे बात भी करना पसंद नहीं करते है क्योंकि वो अपनी मत पर चलता है मेरी मत से नहीं चलता है गुरू के एकॉर्डिंग चलना गुरू के एकॉर्डिंग जागरत होना और दूसरी बात ये भी हो जाती है कि कई बार हमको चलते चलते इस मार्ग पर केरलेसनेस आने लगती है और गुरू हमको टाइम टू टाइम पिन्चो भाके वापिस लेके आता है कि कहीं तुम खो ना जाओ और कोई दिक्कत नहीं है जब हम एक माया से निकल के आते हैं अगर हम दूसरी माया में खो गए हमारा अपना उद्देश्य तो छुट जाएगा पहली जरूरत है अपने आपको गुरू के काबिल करने की देखो एक हैरानी वाली बात है गुरू के कारे के काबिल भी सब बनना चाते हैं मुझे समझ ये नहीं आती गुरू के काबिल क्यों नहीं बनना चाहते हैं उसके कारे के काबिल सारे बन जाते हैं निश्काम करें, लेक्चर करें, इदर जाएं, उदर जाएं कारे के काबिल तो बन रहे हो गुरू के काबिल क्यों नहीं बनते हो कि वो अपना साथ दे, वो प्यार दे, वो पास बिठाए, वो शेवा में रखे उसके काबिल बन जाएं हम सब इस काम में क्यों लग जाते हैं कि हमको कारे के ही काबिल बनना है देखो तुम यूगे हो जाओगे कारे तो इश्वर तुमसे अपने आप लेगा ना हम को ये बात है कि तुमारे किसी सेवा कारे से हमें कोई शिकाएट है लेकिन कहीं भी हम तुमें बैटें तो नहीं दे सकते हैं ना सबसे खतरनाक नदी है दुनिया में भावनाओं की क्योंकि इनसान का हर थोड़ी देर में पैर फिसलता है और वो बह जाता है कभी तुमने नोटिस किया इस बात को भावना की नदी सबसे खतरनाक नदी है जिस तरफ भावना का बहाव आ जाता है इंसान उस तरफ बह जाता है और अगर गुरु हमें भय में ना रखे सक्ती ना करे तो क्या हम खोनी जाएंगे बुरा हम लोगों को भी लगा होगा जब गुरु ऐसी सक्तियां करता था लेकिन इन सक्तियों में भलाई तो हमारी है अच्छा मान लोग किसी ने ये सक्तियां नहीं सही अब तुमें नजर आ रहा है बड़ा निशकाम कर रहा है अगला बड़ी मौज कर रहा है अगला बड़ा उसकी वावाई हो गई ना गुरु की नजर में कितना चड़ा ओओ तुम ये तो ढूंड के आओ गुरु की नजर में अगला गिरा पड़ा है दुनिया की नजर में चड़ा पड़ा है तो हो तो संसारिक विर्ती गई जैसे लोग संसार में नाम कमा रहे हैं लोग या नाम कमाने में लगे लेकिन गुरू की नजर में चड़ने में किसने पुरशार्थ किया पुरशार्थ तो वो होता है आज अगर माबाप की सक्तियां कड़वी लगती हैं बड़े ओके हम लोग खुदी अन्भाव करते हैं, कि उन्होंने ऐसा महौल रखा, तो हम लोग बचे रहे बाबा नहीं हमारे करेक्टर खराब हो जाते हैं, लगता है नहीं लगता है, कई घरों में माबाप सक्त होते हैं, लेकिन बड़े ओके बचे रेलाइस करते हैं, कि ऐसा ही था, जोश वाला, तो कभी-कभी हम लोग हिल जाते थे, आदत भी नहीं होती, घर में तो बिलकुल आदत नहीं थी, कभी मार तो हम लोगों ने खाई नहीं बच्पन से, डांट भी कभी नहीं पड़ी, क्योंकि आप ही पढ़ते थे, आप ही चलते थे, तो कभी घर म गुसा नहीं ऐसा हुआ था हम लोगों पर, कि बच्पन जितनी डांट खाते हैं, मार खाते हैं, कुछ देखा ही नहीं था घर में, अब वहां जाके तो भगवान ऐसे जैसे कोड़े की छाया में रखता है कोई, सक्त महौल था, तो कभी-कभी ऐसे शेक हो जाते थे अंदर स कभी मूड आफ हो जाती थी, कभी बुरा लग जाता था, कभी यांसु आ जाते थे, तो ममी हमेशा एक बात बोलते थे, कि बेटा स्ट्रिक्ट मास्टर के अंदर में बनावत अच्छी होती है, हमेशा उन्होंने इस शब्द से बहुत धीरज दिया, वो पास बुला लेते जब देखते थे ऐसा, दीरे दीरे समझाते थे, बेटा स्ट्रिक्ट मास्टर के अंदर में बनावत अच्छी होती है, अगर मास्टर स्ट्रिक्ट नहीं होगा, तो फिर तुम आदे अधूरे रह जाओगे, बोले हमको मालूम है सकते हैं, गुरु जी का नाम लेके बोलते हमें मालूम है यह सकते हैं, पर देखना तुम निखरोगे, देखना तुम बड़े अच्छे बनोगे, तो ये भी तो अपने मन को एक बात समझानी और दिखानी पड़ती है, आज जब तुम दुनिया में जाओ, तुमें हर जगा बड़ा सम्मान, मान, वावाई सब मिल रह ही है, तो बैलेंस तो घर में आके करना ही पड़ेगा ना तुमें, जब तुम लोटके आओगे, तो हम बैलेंस तो करेंगे, तराजू का एक पलड़ाई उचा जाता जाएगा, और दूसरे पर हमने बाटी ना रखा तो होगा क्या, गिरावट हो जाएगी, फिर वही उद् करता है इनसान का, जो विक्ती सिर्फ इस चकर में लग जाता है, ना निशकाम, लोग बनाओ, मेरा नाम हो जाए, फिर एक समय आएगा लगेगा गुरू के नाम से भी ज़्यादा मेरा नाम हो जाए, ऐसा भी हमने खेल देखा है, गुरू का नाम लेने की भी आवश्यक्ता नहीं रह जाती लोगों को, अपने कोई प्रिगट करके चलते हैं, तो क्या फाइदा, जिस काम में हमारा नुकसान हो रहा है, तो अगर हम सजग हो के चलें, ज्यादा अच्छा है, मजबूरी है काम करना है, वो भी मजबूरी है, क्योंकि इसमें भी हम बहुत कुछ सीखते नो डाउट, निश्कामी होने के सिवाए सा काम बंधन नहीं जाते, विशालता नहीं आती, उदारता नहीं आती, सरव से प्रेम करना नहीं आता, सेवा नहीं सीख पाते, ये भी एक मजबूरी है, प्रेक्टिकल ग्यान के लिए, तुम्हें अपने आपको बनाना पड़ता है, इस तरह से भी, लेकिन फाइदा तब रहता है, जब कारे गुरू के अंडर होता है, अब ऐसे तो तुम्हें का सत्संग करो, पर अगर तुम्हें एक डर रहता है, आज तुम्हें चेंज करते हो, सत्संग तो भी बताते हो, आज मैंने इस घर में रखा है, आज फलाने घर में रखा है, वो आग्या मांग रहा है प्रशाद के लिए, कोई भी बात होती है, अब जब अंडर रहके कारे करते हो, तो तुम कितने निश्चिंत और फ्री रहते हो, देखो न, अब तुमको एक बार आपने कह दिया, आब अमर जी से करते रहें, अब हमको बार से लोग तुमारी क्या इमेज बनेगी, नेचरली हमको यही लगेगा कि अगला मन मर्जी वाला है, यही लगेगा कि आग्या में तो है नहीं, यही लगेगा कि एंकारी आगया है, यही लगेगा कि अब वो गुरु को अस्थान भी खतम कर दिया है उसने मन से, लगेगा के नहीं तो इसका मतलब जब गुरू तुम्हें गाइडेंस दे रहा है उसका आशिरवात तुम्हारे साथ है लेकिन वो तुम्हें ऐसे नहीं छोड़ सकता कि तुम बहजा हो यही तो गुरू के होने का फाइदा होता है कि वो हमारी डोर पकड़के रखता है और मेरे मन को पता होता ह मुझे हुकुम के बिना एक सेंटी मीटर भी नहीं हिलना है यही तो फाइदा होता है अगर पतंग आकाश में उड़ी नीचे वाले से डोर कट गई अब वो उड़ेगी नहीं अब बरबादी होएगी क्योंकि आएगी धाय से नीचे या तो लोग लूट लेंगे या फट जायेगी होना तो कुछ ना कुछ है दो गती नहीं है लेकिन जब नीचे वाले की डोर से बंदी हुई है कितना ही उचा उड़ा दे फरक नहीं पड़ता और जब वो समेटना चाहेगा समेट भी लेगा और इदर उदर वाले जब पेचे लड़ाते हैं वो बचा भी लेता ह अपनी पतंग को हमेशा गुरू के हाथ में डोरोने का ये फाइदा होता है हम लोगों का अनुभा हो तो यही कहता है गुरू के हाथ में डोरोने का ये सबसे बड़ा फाइदा होता है कि हम कहीं भी खो नहीं सकते ना कीरती में ना प्रशंसा में ना निश्काम में मन अपन भक्ती में रमा रहता है और ऐसा नहीं कि तुम्हारे कारे से गुरू को कोई उल्जान है लेकिन वो बीच बीच में बस एक इंजेक्शन लगाता रहता है अपना उद्देशे नहीं भूलना अपना उद्देशे याद रखना बगवान ने एक बार 95 में शयद तुम्हें यादी होगा सत्संग बंद कराये थे सबके अचानक नेनी ताल में 7th जून पर हम सब वहीं थे नेनी ताल में किया था 7th जून अचानक भगवान ने 7th शाम को एनौंस कर दिया सत्संग में कि सब सत्चर्चा बंद करो सत्संग तो अपने से होता है लेकिन जो सत्चर्चा सब कर रहे हैं बंद करो बड़ी हाहा कारमची कई लोगों ने चोरी भी निश्काम किया गुरुजी को पता ना लगे अपने सत्संगी बुला लिये कर लिया कई अने अपने सत्संगीओं को बोला मुझे नहीं आना, तुम लोग बैठके कर लो, कैसे रचला लो, भजन का लो, हमारा गुरूप ना तूट जाए, बड़ा हल चलुई, लेकिन भगवान ने जब जवाब दिया इस बात का, आज भी वाणी मेर पास रखी होगी वो, भगवान ने बैठके एक वाणी हो इसकी, और सबसे पहली बात उसमें ये बताई, कि भीड में हमारा बच्चा खो गया, उसको खोजने के लिए हमने ये स्टेप उठाया, ये स्टेप उठाने का सिर्फ एक कारण है, कि इस भीड में, सत्संग में भीड हो गई बहुत, सब निश्काम में लग गए, इस भी बीड में हमारा बच्चा खो गया, जो मेरे पास आया था, जो मेरे से जुड़ा था, वो सारे बीड में ही खो गई, सब को बीड पसंद आ गई, सब दूसरी तरफ चल पड़े, कि हमने ये ब्रेक इसलिए लगाई, कि बीड में हम अपने बच्चे खोजने पहले, अब क्या गुरू को कदर नहीं थी हम सब की महनत की, क्या उनको कोई शिकायत थी हम सब के कारे से, लेकिन एक जागरती शायद जंदगी बर के लिए दे दी, कि तुमारा उद्देशे गुरू से बंधे रहना है, तुमारा उद्देशे वो सब नहीं, वो एक साइड का कारे है, और सा गनिष्टता ना हो, बहुत किसी एक को साथ मत दो, बहुत सारी बातें ऐसी ऐसी समझाएं, कि तुम अपना अकेले चलो, सब को गुरू से जोडते चलो, तुमारा ये अपना अपना दाइरा नहीं दिखना चाहिए, दल ना दिखे, दल दल बन जाएगी, ऐसे ऐसे करके उन्ह ने इतनी सारी सावधानिया दी, अब जिनको तो आ गई समझ, वो सब हो गई सो जाग, जिन्हों ने स्विकार नहीं किया, वो गिरे, आज जब मन स्विकार नहीं करता गुरू की दीवी सावधानी को, गिरेगा वो, वो गिरेगा, अगर उसकी श्रद्धर उठेगी तो गिरेगा वो श्रद्दा तो बढ़नी चाहिए घटनी क्यों चाहिए उमंग बढ़नी चाहिए घटनी क्यों चाहिए ये ध्यान हो कि उनकी इतनी नजर है मेरे उपर ये ध्यान हो कि मेरी एक भी भूल वो बरदाश्त नहीं कर सकते हैं ये कद्र हो कि मेरी जरासी भी गफलत उनको गवारा नहीं तो कितना प्यार बढ़ता है अंदर से एक बात बताओ कोई दुनिया में किसी की ऐसी संभाल करता है एक माबाप भी नहीं कर सकते करते हैं क्या फिर और एक बात ये भी बताओ कि अगर किसी को गुरु घरता है क्या माली अगर इत्ती मेहनत करके एक पेड़ लगाता है क्या कैंची उठाने का उसका ये मतलब है कि वो पेड़ की जड़ें काटना चाहता है नहीं वो शेप देना चाहता है प्रोग्रेस करना चाहता है और उंचा उठाना चाहता है और जागरती में रखना चाहता है जी में माली नू होंदा हर बूटा प्यारा है हर गुरु मुक सत्गुरुदी अखियांदा तारा है हर गुरु मुक गुरु की आँखा तारा है लेकिन वो अपने अनुभाव के बल पर कभी-कभी भगवान मौज में आते थे न फिर वो बताते थे कि जो हमने गुरु के संग अनुभाव किया सावधानिया उन्होंने दी जागरत किया बस हम तुम लोगों को वही सावधानिया देना चाहते हैं कि कहीं पर भी तुम फिसल ना जाओ देखो इतना बड़ा संगर्श तो किया दुनिया से निकले हम लोग अब अगर किसी थोड़ी सी भूल से पाउँ फिसलने लगा क्या होगा तुम से ज्यादा तकलीफ बनाने वाले कोईगी मटका तो तूटा सो तूटा पर मटके के तूटने की तकलीफ कुमार को ज्यादा है क्योंकि वो मिट्टी लाया चाना पत्थर निकाले गुथा चाक चड़ाया पकाया रंग रोगन किया किम्ती बनाया मिट्टी तो रुल रही थी गड़े की हो गई कीमत कुमार को ज्यादा तकलीफ होएगी न शायद हमें अपनी किसी गिरावट पे कभी कभी इत्ती तकलीफ ना हो शायद हमको अपनी किसी गफलत पे तकलीफ ना हो लेकिन गुरु को बहुत तकलीफ होती है जब वो किसी को भी हम भगवान को देखते थे किसी को गलत चलता देखते थे तो उनके अंदर बहुत जैसे चिंतन सा आ जाता था कभी कभी वो बेबस नजर आते थे कि अब अगला मेरी सुनता ही नहीं है अगला तो अपनी एंकार में है अगला तो अपने से ही चलता है बेबस दिखते थे वो लेकिन अंदर से ऐसे ऐसे चटपट आते थे ये भी रूप देखा उनका हम सबके लिए उनके अंदर चटपटा हट देखी थी हम लोगों ने जरासी किसी की बात पता चल जाए एकदम परिशान हो जाते थे कभी सत्संग में समझा कभी अगला सामने आया तो समझा वो जब तक राइट ट्रैक पे लेने ही आते थे उनके अंदर बेचैनी बनी रहती थी गुरू का वो जो रूप है न करूना गुरू की करूना संसारिक करूना की तरह नहीं दिखेगी गुरू की करूना जब होती है उनके रूप में कठोरता आ जाती है थोड़ी सी होती उनकी करूना है लेकिन जो सौरूप प्रगट होता है उस समय उसमें कठोरता होती है और वो कठोरता क्यों होती है उन्होंने एक युद छेड़ा है हमारे एहम के विरुद भगवान अरजुन से लड़ाई करवाते कौर्वों के खिलाफ युद छुड़वाते उस से पहले उन्होंने दसमें ग्यार्में अध्याय में अरजुन के एहंकार के खिलाफ खुद युद छेड़ दिया गुरू का काम है वो तुमारे एहंकार के खिलाफ युद्ध करता आएगा उसका काम है ये क्योंकि तुम अगर इतने समर्थ होते न अपने आप एंकार मार लेते सावधानिया रख लेते गुरू का काम तो बहुत कम हो जाता पर प्रॉब्लम है कि हमको खुद को उतनी जागरती नहीं होती है तो ये काम गुरू को करना पड़ता है उसको बैठके हम लोगों के लिए कठोर बनना पड़ता है हमारे एंकार के विरुद उसको खड़े होना पड़ता है को और किसी से मरेगा नहीं है अब जिव जिव तुम चलोगे निश्काम के मैदान में भी देखो सफ़लता то मिलने ग्यान अच्छा है गुरू की कृपा तुमारे साथ है गुरू के हुकम में हो सफलता तुम्हें मिलनी मिलनी है जामर जी चले जाओ प्यार तो सब ने करना ही करना है क्योंकि गुरू के आदेश से आरही हो सब यही मैसेज देते हैं कल भी मुझे कोई बता रहा था तुम्हारा जाना होता है तो हम एक ही मैसेज देते हैं गुरू का बच्चा आ रहा है सब जानते ही गुरू के कारण है भाई हम सब को मैसेज देते हैं सब पहुन जाते हैं बीड कहां से आ जाती है हम तो एक मेसेज देते हैं गुरू का बच्चा आ रहा है तो सब लोग पहुंच जाते हैं सब लोगों को अच्छा लगता है तो ये तो होना है कोई बड़ी बात नहीं है लेकिन तुम इस बीड में गुम ना हो जाओ तो पट्टा तो डालके रखना पड़ेगा ना किसी के अंडर तो रहना पड़ता है संसार में भी इंसान चलता है सास ससूर पती सिर पे कोई तो रहता है यहां आ गए जीवन यहां दे दिया गुरू का पट्टा रहता है गले में अच्छी बात है अब भगवान क्यूं बीजवीज में से हम लोगों को खीच लेते थे तुमने देखा है इत्ता लंबा सफर तुमने हमारे साथ तै किया है गुरू को भी देखा है उनके साथ भी रही हो देखा है ना सब और कितना वो ड्रिल कराते थे तुम्हें मालूम है किसी के घर साथ संग भी रखा होता था तुझे क्या करना यह क्या है निश्काम की आसकती काटता है गुरू गर में देखा ओप्रेशन हुआ कुछ हुआ एक समय बोल रहे हैं तुम 15 दिन हॉस्पिटल से हिलना मत और घर आके बोल रहे हैं तेरा क्या काम तु तो यहां मेरे पास आजा यह ड्रिल जो गुरू कराता है न इसका एक अपना ही इंपेक्ट होता है जीवन में अब हम कहेंगे आसकती नहीं गुरू कहता है नहीं है तो निकल के दिखाओ नहीं है ना निकल के दिखाओ जब हमको बुलाया डेडी के उपरेशन के बाद आ जाओ तुम पहले तो फोन में हमने बताया आचाना कैसे ऐसे डॉक्टर कह रहा है बोले तुम पंद्रा दिन उधर ही रह जाना घर नहीं आना सत्संग भी बता दिगा हमको फलाने को बोल दो सत्संग रोज वो देखे ठीक है उसके बाद हमको बोला तुम यहां आ जाओ सत्संग में इतनी अच्छी बात समझाई उन्होंने बोला देखो कभी गुरू कहता है सेवा करो अब फिर हम सेवा करते करते आसकत ना हो जाएं करता भाव ना आ जाए ये ना लगे मैं ही कर सकता हूँ गुरू फर निकाल भी लेता है वहां से सही बात है कराया भी छुडाया भी कराया तो अपना हुकम में कराया छुडाया अपने हुकम में छुडाया अब ये हुकम मानने में अपना मन बैलेंस होता है और नेचरल सी बात है अपने आप कोई छोड़के नहीं निकलेगा ऐसे भले हम कहेंगे आ सकती नहीं है ऐसा नहीं है कुछ इम्तिहान तो गुरु ही ले सकता अपने इम्तिहान जिते मर्जी ले लो पढ़ते हैं अपने इम्तिहान खुद भी लेते हैं फिर भी जो टीचर का इम्तिहान है पार तो वो करना है अपनी तरफ से त्यारी हो गई हमारी अच्छा हाँ मैंने अपने आप टेस्ट पेपर कर देखे ये कर देखा फिर भी जब टीचर ने इम्तिहान लिया नंबर क्यों कट गए बात तो वो है टीचर के इम्तिहान से गुजरना होता है और ऐसे घर से कोई भी नहीं निकलेगा घर में ऐसी परिशानी हो, सेवा की जरुत हो उल्टा एक बात पक्की हो जाती है, गुरू ने तो हुकम दे दिया हमे आरामसे करो, लेकिन वो ऐसे रंग बदलते थे एक मिनट में समझी नहीं आता था कि ऐसा भी हुकम दे सकते हैं भी खुदी कह रहे हैं कर लो, खुदी कह रहे हैं निकल लो छुड़ाया भी, अब ये जो गुरू की ड्रिल है आज समझो भग आता है, गुरू जाओ, इधर भी जाओ, इधर भी जाओ, इधर भी जाओ और किसी किस दिन देखते हैं वो बिठा दिया जाता है सारा दिन तो मैं निश्काम में ही भागना है, क्या कर लेगा कोई सत्संग, बैठ जा आज गर में मन कभी कभी हलचल में आता होएगा मैं तो किसी के गर में रखा हुआ है, इतने लोग नए आने वाले हैं, तो क्या हुआ कोई दूसरा करेगा सत्संग, तो बैठ अब ये ड्रिल न, अपने आप नहीं कर सकते, गीता भगवान नहीं बताया, जब लक्षमी भगवान की बेटी का सरीर शान्त हुआ है, एक महीने से गीता भगवान जा रहे थे वहां पर, अब रात को आके बताया, उसका सरीर शान्त हो गया, बोडी रखी थी, रात को ने तो काना हो मर गई, बोला हा मर गई हो तो, बोला फिर किसके पास जा रहे हो, अब एक महीना किसी के घर तुम सारा सारा दिन जाओ, नेचरली जाए इंसान तो सब जानते भी थे दादा जी की बेटी हैं, उदर से लक्षमी भगवान दादा भगवान संग रहते थे, प् पास जाना है, बोडी देखने भी मत जाओ, संसकार में भी मत जाओ, अब उनकी दहली जीना लांगो खतम हो गई बात, अब कर सकता है कोई अपने आप ये डिल, कोई भी नहीं करेगा, लेकिन ये गुरू कराता है, एक महीना भेजते रहे रोज, और उस दिन बोला आप क्य करने जाना है, तो मर गई, काम खतम हो गया अब, अब सारे घर बैठो, एक नहीं गया मुड़के उनके घर में, जा महीने, अब और कुछ नहीं यही आ जाता है, शायद किसी और को लगन लग जाए, घर वाले वेल्यू करें, शायद उनको सत्संग अच्छा लग जाए, सार यह दुखडा डिसी मन डर जैना, यह जो दुखडा लगता है ना मन को, गुरू की सकतियों का, दुखडा डिसी मन डर जैना, बिन बेडिन में चड़ जैना, दरसत गुरू है जो चड़ जैना, गुरू का दर ना छोड़े, संसार की किसी बेडी में ना चड़े, और यह द खड़ा देखके डरेना क्या बोला था राजा को उसकी माने जब वो कहता है कि मेरे को अमा रेंजी ये किये इंदो ये सांग फकीरी ये जो चौसरे किये थी इंदो मा से पूछता है मैं क्या करूँ तो उसने क्या बताया गुरू के किले में रहना अच्छे अच्छे माल पक्वान खाना अच्छे अच्छे बिस्तरों पे सोना और गुरू की सक्तियां सेना त्यार कर रही थी उसको कंगी कर रही थी तो बालों में कंगी मारी उसके मुँ से निकली सी की आवास किति ये तू लाइक है गुरू के पास जाने के इतन्या सा चुबन तो तेरे से सही नहीं जा रही सी कर रहा है गुरू की सक्तियां कहां से सहेगा तो ये मा थी मा थी जिसने बेटे को उपदेश किया कि अगर तेरे से एक मैं कंगी मारती हूं सिर में बाल उलजे हुएं उसको तू सी सी कर रहा है गुरू की सक्तियां सहे लेगा क्या और सक्तियां सहे बिना कोई गुरू का प्यारा नहीं पांच प्यारे कौन थे जिन्नों ने अपना कतल करवाना मन्जूर किया गुरू सहीब तो खड़े हो गए तलवार लेके आओ आज प्यारों की परिक्षा होएगी अंदर चलो गर्दन काटूंगा प्यारे कौन थे जिसने वार सहा बले लोए की तलवार नहीं है शायद वो असान लगती है कभी-कभी काट के साइड करें जान तो छोड़ें असान लगती है कभी-कभी गुरू की तलवार मरने देगी नहीं और कभी-कभी लगता है जीने भी नहीं देरा गुरू हमें कहीं से शिश्य विचारे को पूछा दुखी था तुमारे जैसा गुरू का संग अच्छा या सांप का डंक अच्छा कहता है सांप का डंक अच्छा क्यों भई कहता है एक बार में मार के खतम करेगा यह मरने भी नहीं देता जिन्दा भी रखता है और डंक रोज मारता है थोड़ी-थोड़ी देर में डंक लगा देता है थोड़ी थोड़ी देर में कुछ क्या देता है मन उलचता है लेकिन क्यों उलचे जो पार्ट पे तुम ठीक हो वो ठीक है उसको किनारे रखो लेकिन जो गुरू समझा रहा है वो समझ लो बैलेंस तो तुमें बीच में बनाना है न समझनी तो वो बात है जो पार्ट ठीक कर रहा है वो तो है ही ठीक हमने कुछ काई नहीं उसको तो चल रहा है वो तो ठीक ही चल रहा है लेकिन बात तो दुसरी है कि पार्ट ही करना रूप ना हो जाना बात तो यह है जब तक पार्ट करोगे तो में कोई माया नहीं घहरेगी गुरू का समझ के कारे करोगे कोई माया नहीं घेरेगी और जिस दिन भूल पड़ी उस दिन सबसे पहले डिस्टेंस गुरू से क्रियेट हो जाएगा यही माया है यह ग्यान नहीं है यह माया है जिसने घेर लिया और अब तुमारे पास भूले से भी गुरू की कोई सेवा नहीं, कोई काम नहीं कोई बाचीत नहीं, कोई लेन देन नहीं यह माया है इस माया से बचने का है बस और कुछ नहीं है जहां तुम चलते हो कारे में इसमें सब बहुत अच्छा है पर अगर तुम उसमें बह गए तो अब हम ले चलते हैं तुमें अरद्वार लेकिन ध्यान रखते हैं कोई भी बह न जाए ना अब इतने लोगों में एक आदा नदी के साथ चला गया तो गरा के क्या जवाब देंगे गिन के ले जाते हैं गिन के ले आते हैं गिन के ले जाते हैं गिन के दरम शाला में ले जाते हैं गिन के वापिस ले आते हैं ध्यान दखना पड़ता है कोई एक आदा कमरे में रह गया तो भी मुश्किल मरा आएगा कैसे सत्संग में चाए नाश्ता रोटी रह जाएगी उसकी तो गिनके पकड़ लाते हैं गिनके ले जाते हैं तो यहां आके छोड़ते हैं तुम्हें गिनके भी हमारी तरफ से सब गिनके वापस आ गए जरूरी है न हम कैसे बेने दें पता लगे एक दो निकल गए गंगामे साथी देखा इसलिए सब को फैलाया जाता है पहले सब ध्यान रखते हैं तुमारा हम लोग नाने का आनन नहीं लेते हैं कभी भी सिरफ आखे चलाते हैं खड़े होके गूरते हैं तुम लोगों को अरे ध्यान से अरे नीचे नहीं जाओ अरे ऐसे मत करो जो एक अदा बैग गया तो सारा टिंब खराब हो जाएगा किसी को भी बहने नहीं देना यही यहां पर भी है बहने नहीं दे सकते हैं न तुमें क्योंकि यह तो फैक्ट है कि जब इनसान को चलता है ना प्रशन साह मिलती है किर्ती मिलती है और सबसे बड़ी एक गंदी बात होती है जो सुनने आते हैं वो तुमें पूरान मानने लगते हैं वो तुमें भगवान मानने लगते हैं इनकी माया ज्यादा गिराती है सबसे बड़ी दिक्काती है फिर खुशी आने लगती है खुद को भी अंदर से अब जिस चीज में खुशी आती है इंसान उसमें बैता है पर जब गुरु खुशी नहीं होने देता तुमें सो यहां चुबाए रखता है तो अपना बैलेंस रहते हो और कात में रहते हो अपनी भगवान कभी खुश होने ही नहीं देते थे हम लोगों को कहीं कितना काम करा हो नहीं बताया नहीं हम लोग सादु वासवानी की बर्त देती इतने हम लोग खुश होके आए हम तो गुरु जी की खुब महमा सुना के आए बजन और वो लोग सब गुरु जी कोई बोल के गए आप ये बच्चे कहां से लायो इनको भेजना ऐसे करें ये लोग कारे करें उधर आके सब को मिलें पहली बहुत तरीफ कर गए थे बगवान ने भी चुन-चुनके बेजे बता के बेजा तुम भजन गाना, तुम सत्चं करना तुम ऐसे करना और हमको भी लगा हमारा एम पूरा हुआ क्योंकि जितने उनके बड़े बड़े लोग थे ठी तो बहुत बड़ी पुरानी ट्रस्ट है पुना उना में भी उनका बहुत है तो बहुत उनलोगोंने माइक ले लेके बार-बार गुरुजी का नाम लिया उनके बच्चे आये उन्होंने इन लोगों ने क्या सत्संग किया हम लोग अभी तक की अनभाव नहीं कर पाए जो इन लोगों की अनभाव बहुत खुश और घर आती उन्होंने जो स्वागत किया हम लोगों का भूल क्या पड़ी अजीब सी अजीब सी भूल पड़ी कभी पढ़ी नहीं जो जिन्दगी में लेकिन उन्होंने आती सारा हम लोगों का नशा उतार दिया, हम सारे रस्ते में बड़े खुश होते आ रहे थे, बहुती जादा और कई ना कई खुशी में एंकार होता है, इसमें क्या बात है सारे हम खुश हो पुराने पुराने बच्चे थे हम सारे और सारे खुश होते हा रहे थे आती दर्वाजे भी नहीं अंदर हुए हम लोग गेट में स्वागत हुआ, बहुत बढ़िया आदा पौना गंटा जब सबका भूत उतर गया उसके बाद भी बड़ी मुश्किल से नॉर्मल हुए रात को जाके पूछते हैं क्या हुआ था माँ पे बताया ही नहीं तुम लोगों ने कुछ भी नहीं जो आपने बेजाता हो गया वो रात को पूछा जाके आठ नो बजे कोई बुलाने आया भगवान नीचे बुला रहे है गए नीचे शाम का सचंग भी हो चुका था उसके बाद क्याते कुछ बताया ही नहीं तुम लोगों ने क्या हुआ वहाँ पर अच्छा लगा सबको खुश हुए सब भगवान बहुत अच्छा हुआ था ही नहीं वो क्रेजी नहीं था अंदर फिर समझ आया इन्हों नहीं ये क्रेजी तोड़ा होगा हम लोगों का लोग नाच्छते तो आई रहे थे अगले दिन सच्छंग में सपष्ट हो गई सारी बात सच्छ तो ये जानी जानना नार को क्या नहीं पता जानते ही थे कि ये लोग आज बहुत उचलते कूथते आ रहे हैं फिर उनका पेट द्रिश्टान था गदे की पीठ पर राम की मूर्ती और आ गया उसके उपर फूल गलती से पड़ गया एक हार गदे के कान में अटक गया गदा उचला राम की मूर्ती गिर गई गदे ने खाए डंडे अब सबको समझ आ गया कि क्या कहना चाहते है कि कल डंडे हम लोगों को क्यों पड़े समझ आ गया तो ये कोई शौक थोड़ी होता है गुरू का युक्ती होती है जब वो हमको इतनी माया से बचाता है वो हमको यहां की माया में क्यूं बहने देगा क्यूं गिरने देगा नहीं गिरने देगा बचा के चलेगा तुमारी जीवन को इतनी सस्ती तो है नहीं कि तुमने दाव पे लगा दी अब कोई बात नहीं वान आ डूबे तो यहां डूब जाएं नहीं हमीं डूबना ही नहीं है और इसलिए देखो रोज यह उमंग तुमारी ठे़नी अपने आप ही हो जाती है में तो तुम उड़ो आखाष में रोज अपने आप Thenडे हो जाते हूं नहीं नहीं आप कई है तो मैं जाना छोड़ दूँँ नहीं जाओ भी सही लेकिन उड़ो मत बस पक्षी तो रह पर परकट वाले एक बार इतना ही है उड़ने नहीं देगा गुरू तुम रोज अपने आपी मन में आ जाता है चाहे कोई तारीफ भी करें क्या तुम तारीफ करते हो अभी वहाँ जाके देखो मेरा हाल वहाँ आके देखो अपने आपी मन कहता है यह क्या कुछ नहीं है इन इशकाम भी कुछ नहीं है प्रशंसा भी जूटी है यह कीरती भी किसी काम की नहीं है अभी जाके तो स्वागती होना है मेरा अपने आप कोई पता है अपने आप ही कुट करने का मन करता है छोड़ दूचो बस हमें पक्का यही रखवाने है कि जिस दिन छोड़ वा दें उस दिन भी एक संकल पनाए तुमें जिस दिन ना भेजें उस दिन भी यह ना सोचना मैं नहीं जाऊंगा तो कोई बात नहीं क्या हो गया कभी कभी होता है बुलाया होता है तुमने किसी के गर रख आज तो उसके रिष्टेदार आने वाले है सौ डेट सो होंगे कम से कम हम बोलते हैं अच्छा तू आज मत जा किसी और को भेजते हैं फिर लोग तो मुझे ही जानते हैं तेर को नहीं हमको जानते हैं लोग कोई भी हमारा बच्चा जाएगा चलेगा तू बैठिया होता है न वे जटके भी खाएएं कई बार क्या हुआ फर वो नुकसान हो गया क्या जाएगी पब्लिक भाग जाएए हमें क्या पब्लिक से लेना है कुछ तुमारी जीवन से लेना है पब्लिक से कुछ नहीं लेना पब्लिक का क्या है पब्लिक तो कठी कर लो एक तुम भालू न चाने खड़े हो जाओ पब्लिक आजाएगी पब्लिक कठी करनी कोई मुश्किल है कोई गिर जाए सड़क पे पब्लिक तब ही कठी हो जाती पब्लिक का क्या है पब्लिक बटोरना हमारा एम नहीं है लेकिन गुरू के साथ अपनी ड्रिल करना हमारा एम है उसमें काई उलस्ते कई बार तुम ये ढूंडने लगते हो मैं कहां गलत हूं कर गलत कहीं नहीं हो लेकिन गुरू की साथधानी है जरूरी नहीं हर बार तुमारी गलती है पर गुरू साथधान तो करेगा ना बचा के तो चलेगा ना मायाती तो करेगा ना फिर उसमें क्या दिक्कत है आज एक नेला-धुलाके बच्चे को मां बिठाती है दो गंटे तो वो भी ध्यान रखती है फिर मिटी में न चलाजाए फिर कपड़े न गंदे कर ले फिर अपने को न गंदा कर ले वो भी ध्यान रखती है एक ड्रैक्लिन किया हुआ कपड़ा तुम पहनते हो तुम भी सावधान रहते हो फिर दाग ना लग जाए इसको कोई फिर क्या दिक्कत है कईया जन्मा दे बाद चोला पाया कि वेखी किदरे दाग ना लगे गुरू तो इस चोले को दाग लगने से बचाता है तुमारे और कुछ नहीं है गुरू का जो सक्तियां है न वो सिर्फ हमें सावधानी देने के लिए जरूरी नहीं होता कि हम हमेशा भूले हुए ही होते हैं या कोई गलती करे बैठे होते हैं लेकिन वो बैलेंस तो बना के चलाएगा हमें और यह पकी बात है जितना ज्यादा तुम्हें बाहर प्यार मिलेगा गुरू तुमारे पेच उत्ते ज्यादा कसेदा जितना बार तुम्हारी प्रशन सा वावाई होगी गुरू उतना ज्यादा कूटके रखेगा तुम्हें ये नहीं कि उसको कोई जेलेसी है ये है कि तुम्हारा उद्देशे वही ना बन जाए कहीं इतना ही फर्क है खाली उड़ो तुम दुनिया में जितना मर्जी पर पतंग की डोर तेरे गुरू के हाथ में होनी चाहिए हाट टू हाट टाक होनी चाहिए तेरे दिल की बात तेरे गुरू से होनी चाहिए तेरे हर बात का उनको पताओ तुम सांस भी कहीं ले रहे हैं उनको पताओ इतना ही है अब दादा ने क्यों मना किया कहीं खाना नहीं कहीं अईसे नहीं करना किसी की देलीज नहीं पार करना खर ही इसलिए कि जब आ गया से अब तум पूछके जाते हो आज़ हम फलाने के जाएं फलाना बिमार हैं को पता करने जाना है मुआएं, मिलाएं जाके फलाना सत्संग के लिए कह रहा है आप कहिए तो रख दें, अच्छा आज किसी को बेज दीजी आप साथ तो फाइदा तो हमारा ही होता है ना इन कानून में चलने का बार शेरों में देखते हो इन लोगों को सत्संग कहीं चेंज करके रखना हो, कोई ना कोई यहां से जाता है बलते हैं आप भेज दीजी एक गाड़ी वहां से तो अच्छा हो जाता है अपने आपको